हर किसी सीयूईटी एस्पिरेंट के मन में कट ऑफ को लेके एक बहुत बड़ा डर बना रहता है कि भैया मैंने तो बहुत अच्छी प्रिपरेशन करी है, लेकिन ये डर है कि कहीं कट ऑफ इस बार ज़्यादा ना चली जाए। और दूसरी कैटेगरी कि भैया मैंने अभी तक ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं कर रखी, मुझे पता है कि मेरे ऑलरेडी कम नंबर आएंगे, क्या मेरा डीयू में एडमिशन हो पाएगा? तो आज की इस वीडियो में गाइस मैं आप सभी को ना Delhi University के तीनों कैंपसेस की बिल्कुल एक्यूरेट कट ऑफ की जानकारी देने वाला हूं। एंड गाइस आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइस, प्लीज इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कल आप सभी के लिए कुछ बहुत ही बड़ी चीज लॉन्च होने वाली है जिसकी मदद से आप सभी के हर सब्जेक्ट में डेढ़ सौ से ज्यादा मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। प्लीज गाइस बहुत वैल्यूएबल चीज आप सभी के लिए आने वाली है, चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। नाउ सबसे पहले गाइस मैं आप सभी को ना एक ऐसी तिगड़म के बारे में बताना चाहूंगा जिसकी मदद से पिछले साल कई बच्चों ने कम स्कोर पर भी अच्छे कॉलेजेस ग्रैब करे। ये क्या ट्रिक है पहले आप ये जान लीजिए। नाउ गाइस इस समय पर आप सभी के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि भैया मुझे अपने टॉप कॉलेज के अंदर जाना है, साथ ही साथ मुझे उस कॉलेज के सबसे टॉप कोर्स के अंदर एडमिशन चाहिए। अगर आपको दोनों चीजें बिल्कुल टॉप क्लास की चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है कट ऑफ भी बहुत हाई जाएगी एंड आपको बहुत अच्छा स्कोर भी करना पड़ेगा। लेकिन कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो उतना ज्यादा स्कोर हासिल नहीं कर पाते, लेकिन एक डिसेंट स्कोर जरूर हासिल कर पाते हैं। नाउ उन डिसेंट स्कोर वाले बच्चों को इन दोनों में से किसी एक चीज को सैक्रिफाइस करना पड़ता है। नाउ अगर एक स्टूडेंट को ये चाहिए कि भैया मुझे ना बीए इको ऑनर्स करना है, तो बीए इको ऑनर्स की तो कट ऑफ बहुत हाई जाएगी और आपके उतने स्कोर तो आए नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि यार आपको थोड़े से लोअर ग्रेड के कॉलेज में जाना पड़ेगा अपना ड्रीम कोर्स पाने के लिए। लेकिन गाइस अगर आप ये चाहते हैं कि भैया मुझे ना एक बहुत टॉप कॉलेज का टैग चाहिए अपने पास, तो भैया उसके लिए मैं क्या करूं, मेरे तो स्कोर कम आया है। तो यहां पर अगर आपको बहुत अच्छे कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो आप सभी को अपने कोर्स से सैक्रिफाइस करना पड़ेगा कि अगर आपको बीए इको ऑनर्स से बीकॉम ऑनर्स नहीं मिल पा रहा तो आप सभी को बीकॉम प्रोग्राम की तरफ मूव करना पड़ेगा। तो ये कई सारे बच्चे पिछले साल तिगड़म बिठाए थे कि अगर उन्हें ड्रीम कोर्स के अंदर एडमिशन चाहिए तो उन्होंने कॉलेज सैक्रिफाइस कर दिया। लेकिन अगर उनको बहुत अच्छे कॉलेज में जाना है, उन अच्छे कॉलेजेस की प्लेसमेंट सेल चाहिए, उन अच्छे कॉलेजेस के उनको अच्छे क्लब्स के अंदर, अ, एडमिशन चाहिए, तो उन बच्चों ने वो कॉलेज तो पाया लेकिन अपने कोर्स से सैक्रिफाइस किया। जैसे कि अगर किसी बच्चे को हिंदू कॉलेज के अंदर एडमिशन चाहिए और उसको उस कॉलेज के अंदर बीए पॉल साइंस ऑनर्स करना है जिसकी हंड्रेड परसेंट कट ऑफ जाती है, अब कई बच्चे उतना स्कोर हासिल नहीं कर पाते, तो वो बच्चे तिगड़म बिठाते हैं कि भैया मैं ऐसा करता हूं कि अगर मुझे बीए पॉल साइंस नहीं मिल रहा ना, मैं बीए हिस्ट्री ऑनर्स कर लेता हूं।
अगर मैं बीए हिस्ट्री ऑनर्स करूँगा तो इसकी कट ऑफ थोड़ी डाउन जाएगी और मुझे मेरा ड्रीम कॉलेज में मिल जाएगा। तो कई बच्चे इस तरीके की तिगड़म बिठा के भी अपना अच्छा कॉलेज पा लेते हैं या फिर अपना ड्रीम कोर्स पा लेते हैं। ना ये सारी तिगड़म गाइस मैंने आप सभी को अभी इसलिए बताई कि आप लोग ज्यादा घबराइए मत। एक अच्छा स्कोर अगर आपका आ गया ना तो मैं आप सभी को इतनी सारी चीजें काउंसलिंग के बारे में गाइड करूँगा कि आप सभी भी अपने अच्छे कॉलेज के अंदर जरूर एडमिशन पा पाएँगे। आपको लिटरली जीरो नॉलेज है काउंसलिंग के अंदर क्या-क्या होता है, आगे आपको पता चलेगा। अब हम बात करते हैं प्रॉपर कट ऑफ्स के बारे में। Now guys, अगर इस समय पर हम बिल्कुल टॉप नॉच कॉलेजेस की बात करें और उन कॉलेजेस की बिल्कुल टॉप कोर्सेज की बात करें, मतलब यूनिवर्सिटी की वो क्रीम लेयर की बात करें, तो आप सभी ये मान के चलिए कि उन कॉलेजेस के अंदर अगर आपको एडमिशन चाहिए तो 800 में से मिनिमम आप सभी के 780 प्लस स्कोर आना चाहिए। इसके बाद अगर मैं साइंस कोर्सेज की बात करूँ तो 600 में से आपके 500 प्लस स्कोर आना चाहिए। भैया ये top notch colleges and top courses है कौन से? फॉर एग्जांपल एसआरसीसी का BCom honours and BA honours course, इसी तरीके से हिंदू कॉलेज का BA pol science honours course, Saint Stephen's का BSc physics honours, BSc maths honours course. ये सारे टॉप नॉच कॉलेजेस हैं जिनके टॉप नॉच कोर्सेज हैं। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि भैया मुझे सिर्फ नॉर्थ कैंपस के अंदर एडमिशन चाहिए, जैसे हंसराज के अंदर, रामजस के अंदर, किरोड़ीमल के अंदर, दौलत राम के अंदर, तो आप सभी का मिनिमम स्कोर मैं अगर बोलूं तो 750 प्लस आउट ऑफ 800 रहना चाहिए। अगर आपका 750 से नीचे स्कोर आ जाता है, मेरे ऊपर विश्वास करो, जनरल कैटेगरी स्टूडेंट के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है नॉर्थ कैंपस का एंट्री पाने के लिए। तो इसीलिए मैं बोलूंगा 750 प्लस जरूर टारगेट बनाइएगा अगर आपको नॉर्थ कैंपस में एडमिशन चाहिए तो। फॉर साइंस कोर्सेज आप मान के चलिए 450 plus out of 600 is going to be a decent score. ना अगर मैं बात करूँ यहाँ पर साउथ कैंपस कॉलेजेस की, ना आप सभी स्टूडेंट्स को क्या लगता है कि भैया जो है वो है north campus, south and off campus के कॉलेजेस तो बिल्कुल बेकार हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है guys. South and off campus के जो कॉलेजेस हैं, बस डिफरेंस ये है कि ये इतने ज्यादा फेमस कॉलेजेस नहीं है, साथ ही साथ यहाँ पे इतने ज्यादा बड़े फेस्ट नहीं होते जिसकी मदद से इनकी ज्यादा चर्चा नहीं होती। अगर मैं नॉर्थ कैंपस की बात करूँ तो रामजस कॉलेज से मनोज वाजपेयी पास आउट हैं, हंसराज कॉलेज से शाहरुख खान पास आउट हैं, किरोड़ीमल कॉलेज से अमिताभ बच्चन पास आउट हैं। तो इतनी बड़ी-बड़ी पर्सनालिटीज वहाँ से पास आउट हुई हैं और इतने पुराने कॉलेजेस ये हैं, इसीलिए इनकी हाइप भी ज्यादा है। लेकिन साउथ एंड ऑफ कैंपस के कॉलेजेस ज्यादातर न्यू कॉलेजेस हैं, बस इसीलिए बच्चों को ये लगता है कि यार ये तो बेकार कॉलेजेस हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आगे जाके आपको पता चलेगा कि कितना टफ कॉम्पिटिशन होता है south and off campus colleges के अंदर। अगर आप सभी को टॉप साउथ कैंपस कॉलेजेस के अंदर एडमिशन चाहिए, जैसे कि एलएसआर के अंदर या फिर वेंकी के अंदर, तो एलएसआर एक बहुत बड़ा एक्सेप्शन है। ज्यादातर गर्ल्स का ना मैं अगर बोलूं तो टॉप प्रायोरिटी एलएसआर रहता है कंपेयर टू मिरांडा कॉलेज। तो आप सभी का टारगेट मैं बोलूं तो 770 प्लस आउट ऑफ 800 जरूर रहना चाहिए। अगर मैं वेंकटेश्वरी की बात करूं तो 720 प्लस अगर आपका आ रहा है आउट ऑफ 800 तो वेंकटेश्वरम मिल जाता है। उसके बाद गाइस अगर मैं रिमेनिंग साउथ कैंपस कॉलेजेस की बात करूं, इसके अंदर आता है आपका बहुत बढ़िया college, that is A R S D Atma Ram Sanatan Dharma college. ये A R S D college की गाइस अगर आप रैंकिंग देखेंगे ना तो कई सारे नॉर्थ कैंपस कॉलेजेस को ये रैंकिंग में पछाड़ चुका है। इसके अंदर अगर आपको एडमिशन चाहिए तो 690 प्लस आपका स्कोर रहना चाहिए। अगेन साउथ कैंपस के कॉलेजेस में एडमिशन पाना again it's not an easy task, बहुत कंपटीशन साउथ कैंपस में भी रहता है। अगर गाइस मैं अब यहाँ पे ऑफ कैंपस कॉलेजेस की बात करूं, कई बच्चे ये सोचते हैं कि भैया नॉर्थ और साउथ तो ठीक है, ऑफ कैंपस तो और भी रद्दी कॉलेजेस यहां पर होंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाइस। अगर आप सभी 2023 की लिस्ट चेकआउट करेंगे ना तो पता चलेगा कोई भी सीट्स वेकेंट ही नहीं बची थी पिछले साल ऑफ कैंपस के अंदर बड़े-बड़े कोर्सेज के लिए। इसीलिए मैं बोलूंगा किसी भी चीज को अंडर एस्टिमेट इस समय पर आप नहीं कर सकते। आप अपना स्कोर हासिल करिए बढ़िया से बढ़िया, उस हिसाब से आगे आप देखना कि आपको कौन सी चीज बढ़िया लगती है कौन सी बेकार। नॉर्थ कैंपस मिल जाएगा तो लगेगा कि यार बच्चा लो बेकार कॉलेजेस से तो बच गया, लेकिन जब स्कोर कम आएगा ना तब आपको फील होगा कि यार ऑफ कैंपस मिल जाए भाई, उतना मेरा काम बन जाएगा, लिस्ट में मेरा नाम आ जाए। तो मैं आप सभी को यही बोलना चाहूंगा कि अगेन ऑफ कैंपस कॉलेजेस में भी एडमिशन मिल जाता है अगर आपका 650 प्लस स्कोर रहे आउट ऑफ 800। नाउ मैं आप सभी से गाइस बस ये बोलना चाहूंगा, कट ऑफ को लेके इस समय पर ज्यादा टेंशन मत लीजिए। इस समय पर आप ये टेंशन लो कि किस तरीके से मैं ज्यादा से ज्यादा सिलेबस कवर करूं, ज्यादा से ज्यादा रिवीजन कर सकूं और बार-बार प्रैक्टिस कर सकूं, जिससे आप सभी मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्कोर हासिल कर सकें। एंड में जाके बस ये रिग्रेट ना हो कि यार मैंने अपना बेस्ट नहीं दिया था। नाउ आप सभी को मैं ये भी बोलना चाहूंगा, अपने ऑप्शंस अपने लिए खुले रखिएगा। मेरा सीयूईटी के अंदर यार बहुत अच्छा स्कोर आया था, बट स्टिल मैंने अपने लिए बहुत सारे ऑप्शंस खुले रखे थे, जैसे कि मुझे बी आर अंबेडकर यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन मिल रहा था, आईपीयू में भी मिल रहा था, जामिया में भी मिल रहा था। सो आप सभी को भी इस तरीके से अपने ऑप्शंस खुले रखने की यार अगर ये नहीं तो ये सही, ये नहीं तो ये सही, ये नहीं तो ये सही। अब आप सभी ये बच्चे मुझसे कमेंट में बोलेंगे कि भैया मैं अपने सीयूईटी फॉर्म के अंदर कुछ यूनिवर्सिटीज भरना भूल गया था, तो मैं आपकी टेंशन दूर कर देता हूं। अगर आप कोई भी यूनिवर्सिटी फिल करना भूल गए थे, आप तब भी उन यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रोसेस के अंदर पार्ट ले सकते हैं। सो टेंशन मत लीजिएगा। डीयू के अलावा भी बहुत ऑल्टरनेटिव्स हैं, बट इस समय पर हमारा टारगेट रहना चाहिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्कोर करने में।